मीनू चिड़िया और कालू कौवा पास पास ही रहते थे। बस फ़र्क इतना था कि मीनू चिड़िया अपने एक बड़े से घर में रहती थी और कालू कौवा अपने एक छोटे से घोंसले में रहता था। कालू कौवे का भी बहुत ही मन था कि कालू कौवा भी मीनू चिड़िया की तरह एक बहुत ही बड़ा सा घर बनाए, लेकिन कालू कौवा बहुत ही ज़्यादा आलसी था।
इस टूटे फूटे घोंसले में रह रहकर मैं बहुत ही ज्यादा तंग आ चुका हूँ। ये कांटों का बना हुआ है, ये कांटे हर समय मुझे चुभते ही रहते हैं। लेकिन मैं इतना आलसी हूँ कि मैं मीनू चिड़िया की तरह अपना एक बड़ा सा घर भी तो नहीं बना सकता हूँ। मीनू चिड़ी, क्या बात है, आज तुम मुझे इतने उदास क्यों दिखाई दे रहे हो? आखिर क्या बात है? मम्मा, कल मेरी मेरे दोस्तों से लड़ाई हो गई थी। अब मैं अपने दोस्तों के साथ कभी भी खेलने नहीं जाऊंगा। बस इसी वजह से मैं बहुत ही ज्यादा उदास हूँ। मीनू चिड़ी, तुम्हारे दोस्त बहुत अच्छे हैं, वे ज्यादा दिन तुमसे दूर नहीं रह सकते हैं। वे देखना तुम्हें बुलाने के लिए जरूर आएंगे। हाँ मम्मा, मुझे भी ऐसा ही लगता है कि मेरे दोस्त मुझसे ज्यादा दिन दूर नहीं रहेंगे और वे मुझे बुलाने के लिए जरूर आएंगे।
माँ बेटा ऐसे बातें कर रहे थे कि वहाँ पर एक बुलबुल आ जाती है। वे बुलबुल मीनू चिड़िया से कहती है,
मीनू चिड़िया, मीनू चिड़िया, दूसरे जंगल में जो तुम्हारी बहन कोमल चिड़िया रहती है उसकी काफी ज्यादा तबीयत खराब है, इसीलिए वे तुम्हें बुला रही है। अच्छा बुलबुल, कोमल चिड़िया को क्या हो गया? अचानक उसकी तबीयत कैसे खराब हो गई? मुझे उसे देखने के लिए जाना पड़ेगा। हाँ मीनू चिड़िया, तुम जल्द से जल्द अपनी बहन कोमल चिड़िया के पास चली जाओ, उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है।
इतना कहकर वे बुलबुल वहां से चली जाती है।
बाप रे, ये क्या हो गया? अचानक कोमल चिड़िया की तबीयत इतनी खराब कैसे हो गई? मुझे उसे देखने के लिए तो जाना ही पड़ेगा, लेकिन मैं कैसे जाऊं? मेरा मानो चिड़ा तो ज्यादा दूर उड़ नहीं सकता है, वे अभी काफी ज्यादा छोटा है और मैं मानो चिड़े को अकेले घर में भी छोड़कर नहीं जा सकती हूँ। अब मैं क्या करूँ? हाँ, मैं एक काम करती हूँ, मैं कालू कौवे के पास जाती हूँ और कालू कौवे से कहती हूँ कि आज पूरे दिन कालू कौवा मेरे ही घर में रहे और मानो चिड़े का ध्यान रखे। मानो चिड़े, तुम यहीं बैठना, मैं अभी कालू कौवे के पास जा रही हूँ, अभी थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगी।
फिर वह मीनू चिड़िया कालू कौवे के पास चली जाती है।
वाह वाह मीनू चिड़िया, आज तुम अपने इतने बड़े घर को छोड़कर मेरे ये कांटों से बने घोंसले में क्यों आई हो? सब खैरियत तो है ना?
नहीं कालू कौवे, कुछ खैरियत नहीं है। दूसरे जंगल में जो मेरी बहन कोमल चिड़िया रहती है, उसकी तबीयत काफी ज्यादा खराब हो गई है, इसीलिए मुझे अपनी बहन की खबर लेने के लिए दूसरे जंगल जाना पड़ेगा। तो मीनू चिड़िया, तुम क्या मुझसे इजाजत लेने आई हो? ठीक है मीनू चिड़िया, मेरी तरफ से पूरी इजाजत है, जाओ तुम जाकर अपनी बहन को देख आओ। कालू कौवे, मैं तुमसे इजाजत क्यों लूंगी भला? मैं तो तुमसे ये कहने आई हूँ कि मानो चिड़ा अभी बहुत छोटा है, वे दूसरे जंगल नहीं जा सकता है और मैं उसे घर में अकेले भी छोड़कर नहीं जा सकती हूँ। इसीलिए कालू कौवे, आज के पूरे दिन तुम मेरे ही घर में रहो और मानो चिड़े का ध्यान रखना। वाह भाई, मीनू चिड़िया ने क्या बात कह दी। आज के पूरे दिन मैं मीनू चिड़िया के घर में रहूंगा। मैं हाँ कह देता हूँ मीनू चिड़िया को। हाँ हाँ मीनू चिड़िया, मैं आज के पूरे दिन तुम्हारे घर में रहूंगा और मानो चिड़े का ध्यान रखूंगा। तुम तो मेरी पड़ोसी हो और पड़ोसियों की मदद करना तो मेरा फर्ज है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कालू कौवे। चलो अब तुम मेरे घर में चले जाओ, मैं अपनी बहन के पास दूसरे जंगल जा रही हूँ।
फिर यह कहकर वे मीनू चिड़िया अपनी बहन कोमल चिड़िया के पास चली जाती है और वे कालू कौवा मीनू चिड़िया के घर में आ जाता है और मीनू चिड़िया के नरम नरम घोंसले में बैठ जाता है।
वाह वाह, मीनू चिड़िया का घोंसला कितना नरम है। मैं जिंदगी में आज पहली बार इतने नरम घोंसले में बैठ रहा हूँ। और देखो तो मीनू चिड़िया के घर में कितना सारा भोजन भी है। चलो मैं ये सारा भोजन खाकर खूब मजे से सो जाता हूँ।
फिर वे कालू कौवा मीनू चिड़िया का सारा भोजन खाने लगता है तो मानो चिड़ा कालू कौवे से कहता है,
कौवे अंकल, मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है, मुझे भी ये भोजन खाना है। चुप करो वरना लगाऊंगा एक। ये सारा भोजन मेरा है, ये भोजन सारा मैं खुद खाऊंगा, इसमें से एक भी भोजन मैं तुम्हें खाने नहीं दूंगा। चलो चुप कर कर बैठ जाओ। ये कौवे अंकल तो मुझे एक भी भोजन खाने नहीं दे रहे, मुझे कितनी भूख लग रही है, अब मैं क्या करूंगा।
फिर वे कालू कौवा मीनू चिड़िया का सारा भोजन खाकर मीनू चिड़िया के घोंसले में सो जाता है।
कौवे अंकल तो सो गए, मुझे बहुत भूख लग रही है, चलो मैं घर से बाहर जाता हूँ और कहीं से भोजन ढूंढकर खा लेता हूँ।
फिर वे मानो चिड़ा घर के बाहर की तरफ चला जाता है। फिर मानो चिड़ा भोजन की तलाश में जा रहा होता है। मानो चिड़े को कहीं पर भी भोजन नहीं मिलता कि मानो चिड़े को सामने जमीन पर एक गंदम का दाना पड़ा हुआ दिखता है। मानो चिड़ा फौरन उस गंदम के दाने के पास जाता है। जैसे ही मानो चिड़ा उस गंदम के दाने के पास आता है तो तेज हवा में एक टहनी उड़ती हुई मानो चिड़े के ऊपर आकर गिर जाती है और मानो चिड़ा काफी ज्यादा जख्मी हो जाता है।
कोई मेरी मदद करो, ये टहनी मुझ पर से उठाओ, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, कोई मेरी मदद करो।
वहीं से एक तोता भी गुजर रहा होता है। तोता मानो चिड़े की आवाज़ सुनता है और वह तोता फौरन मानो चिड़े के पास आ जाता है। फिर वे तोता फौरन मानो चिड़े के ऊपर से वह टहनी उठाता है और फेंक देता है।
बाप रे मानो चिड़े, तुम तो काफी ज्यादा घायल हो गए हो। ये मीनू चिड़िया को अपने बच्चे की बिल्कुल भी चिंता नहीं है, यूं ही अपने छोटे से बच्चे को बाहर भेज दिया।
फिर वह मानो चिड़ा कालू कौवे की सारी बातें उस तोते को बताता है कि कैसे कालू कौवे ने मीनू चिड़िया का सारा भोजन खा लिया और वे मजे से मीनू चिड़िया के घोंसले में सो रहा है।
ये मीनू चिड़िया कितनी बुद्धू है, इसे कालू कौवा ही मिला था। ये मीनू चिड़िया मुझे बोल देती तो मैं तुम्हारे घर में रुकता और तुम्हारा अच्छे से ध्यान रखता। चलो मैं तुम्हें पट्टी कर देता हूँ और चलो तुम मेरे घर में चलो।
फिर वे तोता मानो चिड़े को अपनी पीठ पर बिठाकर अपने घर की तरफ ले जाता है। वहीं दूसरी तरफ एक उल्लू अपने लिए कोई घोंसला तलाश कर रहा होता है जिस घोंसले में वे उल्लू रह सके। तो उस उल्लू को कालू कौवे का खाली घोंसला दिखता है। वे उल्लू फौरन कालू कौवे के घोंसले में आ जाता है।
ये घोंसला तो एकदम खाली है, लगता है इस घोंसले में कोई भी नहीं रहता है। आज से मैं इसी घोंसले में रहूंगा।
फिर वे उल्लू समझता है कि इस कालू कौवे के घोंसले में कोई भी नहीं रहता, इसीलिए वे उल्लू कालू कौवे के घोंसले में ही रहने लग जाता है। और वहीं तोते ने मानो चिड़े के जख्मों पर पट्टी कर दी थी और अब मानो चिड़ा आराम कर रहा होता है। फिर शाम हो जाती है। मीनू चिड़िया वापस अपने जंगल में आ जाती है। मीनू चिड़िया अपने घर के बाहर आती है और अपने घर का दरवाज़ा बजाती है।
कालू कौवे खोलो दरवाजा, मैं मीनू चिड़िया हूँ, खोलो दरवाजा।
फिर मीनू चिड़िया अपने घर के अंदर आती है तो मीनू चिड़िया देखती है कि मीनू चिड़िया के घर में तो एक भी भोजन नहीं होता और तो और मीनू चिड़िया का बेटा मानो चिड़ा भी वहाँ पर नहीं होता। ये देखकर मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है।
कालू कौवे, मानो चिड़ा कहाँ है? और ये क्या, घर में तो एक भी भोजन नहीं है, सारा भोजन लगता है तुम खा गए हो।
मीनू चिड़िया, तुम्हें तो पता है ना कि मुझे भोजन खाकर बहुत ही जल्दी नींद आ जाती है। बस जरा सी नींद आ गई थी मुझे, ना जाने मानो चिड़ा कहाँ चला गया है।
कालू कौवे, मैं ही बुद्धू थी जो मैंने तुम्हें मानो चिड़े का ध्यान रखने के लिए अपने घर में बुलाया। इससे बेहतर तो मानो चिड़ा अकेले ही घर में रह लेता।
मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है कि वहाँ पर तोता मानो चिड़े को लेकर मीनू चिड़िया के घर में आ जाता है।
मेरा बेटा, तुम कहाँ चले गए थे? मैं कितनी परेशान हो गई थी, तुम कहाँ चले गए थे? और बेटा, ये तुम्हारे सर पर चोट कैसे आ गई? हाय रे, ये सब क्या हो गया तुम्हारे साथ?
मम्मा, मुझे बहुत जोरों से भूख लग रही थी। कौवे अंकल ने मुझे एक भोजन का दाना भी खाने नहीं दिया और सारा भोजन ये कौवे अंकल खुद खा गए। इसीलिए मुझे भोजन ढूँढने के लिए बाहर जाना पड़ा। जब मैं बाहर भोजन ढूंढ रहा था तो अचानक एक बड़ी सी टहनी आकर मुझ पर गिर गई और मेरे सर पर चोट लग गई। वो तो अच्छा हुआ कि तोते अंकल वहाँ पर आ गए और तोते अंकल ने मेरे सर पर पट्टी कर दी।
तोते, तुम्हारा तो बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने मानो चिड़े का इतने अच्छे से ध्यान रखा, वरना ये कालू कौवा तो मेरा सारा भोजन खाकर मेरे ही घोंसले में आराम से सो रहा था।
मीनू चिड़िया, अगर तुम्हें दूसरे जंगल जाना भी था तो तुम मुझे कह देती, मैं तुम्हारे घर पर आ जाता और तुम्हारे बेटे का ध्यान रखता। तुम्हें इस कालू कौवे को बुलाने की क्या जरूरत थी?
बस तोते, मैंने इस कालू कौवे को अपना पड़ोसी समझकर इस पर भरोसा किया, लेकिन इस कालू कौवे ने तो मेरा भरोसा तोड़ दिया। चलो कालू कौवे, मेरे घर से निकल जाओ और कभी भी दोबारा मेरे घर में मत आना।
फिर वे कालू कौवा शर्मिंदा होकर वहां से चला जाता है। कालू कौवा जब अपने घोंसले में आता है तो कालू कौवा क्या देखता है कि उसके घोंसले में तो एक उल्लू बैठा हुआ होता है।
उल्लू भाई, तुम मेरे घोंसले में क्या कर रहे हो? ये घोंसला मेरा है, चलो मेरे घोंसले से निकल जाओ। कौवे, ये घोंसला अब मेरा हो चुका है, इसीलिए तुम यहाँ से चले जाओ। मैं इस घोंसले से कहीं पर भी नहीं जाऊंगा। अरे ये क्या दादागिरी है? मैंने तुमसे एक बार कहा ना, चलो मेरे घोंसले से निकल जाओ, वरना लगाऊंगा एक। क्या बोला कौवे, तू मुझे एक लगाएगा? अभी मैं तुझे बताता हूँ।
फिर उस उल्लू को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वे उल्लू कालू कौवे को बहुत मारता है। इस तरह उस कालू कौवे को अपने किए की सजा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। किसी जंगल में एक चिड़िया रहा करती थी। उस चिड़िया का नाम कोमल चिड़िया था। कोमल चिड़िया पूरे जंगल में सबसे अमीर पक्षी थी। कोमल चिड़िया जितना अमीर पक्षी तो इस पूरे जंगल में कोई भी ना था। कोमल चिड़िया का एक नौकर कालू कौवा भी था। कालू कौवा कोमल चिड़िया के सारे काम करता था। कोमल चिड़िया के पास काफी सारे फसलों के खेत थे जिन पर कोमल चिड़िया ने कब्जा कर लिया था।
इसी जंगल में कोमल चिड़िया की बहन मीनू चिड़िया भी रहती थी। मीनू चिड़िया इस पूरे जंगल में सबसे गरीब पक्षी थी। कोमल चिड़िया इतनी अमीर होने के बाद भी अपनी बहन की बिल्कुल भी मदद नहीं करती थी। कोमल चिड़िया बहुत ही ज़्यादा घमंडी थी। कोमल चिड़िया हर समय मीनू चिड़िया को नीचा दिखाने की कोशिश ही करती रहती थी।
मैं ऐसा क्या करूं जिससे मैं मीनू चिड़िया को नीचा दिखा सकूं? मुझे मीनू चिड़िया को नीचा दिखाने में बहुत ही ज्यादा मजा आता है। चलो सुबह हो गई है, अब मैं अपने लिए जाकर भोजन ढूंढ लेती हूँ।
यह कहकर मीनू चिड़िया अपने लिए भोजन ढूंढने के लिए निकल जाती है। आज मीनू चिड़िया भोजन ढूंढ ही रही होती है कि मीनू चिड़िया को सामने ज़मीन पर काफ़ी सारे चावलों के दाने पड़े हुए दिखते हैं। मीनू चिड़िया फौरन से उन चावलों के दानों के पास आती है।
वाह भाई वाह, आज तो मुझे सुबह ही सुबह इतने सारे चावलों के दाने मिल गए हैं। चलो मैं जल्दी से ये चावलों के दाने अपने घोंसले में ले जाती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया वे सारे चावलों के दानों को एक पोटली में कर कर अपने घोंसले की तरफ ले जाती है।
आज मुझे इतने सारे चावलों के दाने मिले हैं। चलो आज मैं इन चावलों के दानों से खिचड़ी पका लेती हूँ। और हाँ, आज मैं अपनी बहन कोमल चिड़िया की अपने घोंसले में दावत रख लेती हूँ। सभी पक्षियों को भी मैं अपनी दावत में बुला लूंगी। चलो मैं कोमल चिड़िया के पास जाती हूँ और उससे आज अपने घोंसले में दावत का कह आती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया कोमल चिड़िया के पास चली जाती है।
अरे मीनू चिड़िया, आज तुम मेरे पास आई हो, बोलो तुम्हें मुझसे क्या काम है? क्या तुम्हें भोजन चाहिए? नहीं नहीं कोमल चिड़िया, आज मैं आपको अपने घोंसले में दावत पर बुलाने के लिए आई हूँ। आज शाम को मैंने आपकी दावत रखी है और उस दावत में जंगल के सभी पक्षी भी आने वाले हैं, इसीलिए कोमल चिड़िया आज शाम की दावत में आपको भी जरूर आना है। अच्छा ठीक है मीनू चिड़िया, मैं आज शाम को तुम्हारी दावत पर आ जाऊंगी, पर हाँ मैं ज्यादा देर तक नहीं रुकूंगी। वैसे भी मुझे गरीब पक्षियों के साथ बैठना बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
फिर मीनू चिड़िया अपने घोंसले की तरफ चली जाती है। मीनू चिड़िया ने जंगल के सभी पक्षियों को भी बता दिया होता है कि आज शाम को कोमल चिड़िया उसके घोंसले में दावत पर आने वाली है।
तोते भाई, मुझे तो बहुत ही हैरत हो रही है। हमारे जंगल की सबसे अमीर पक्षी कोमल चिड़िया, वे आज शाम को मीनू चिड़िया के गरीब से घोंसले में आने वाली है।
है कबूतर भैया, हैरत तो मुझे भी हो रही है। मीनू चिड़िया की बहन कोमल चिड़िया कितनी अमीर है, वे आखिर मीनू चिड़िया के इतने गरीब घोंसले में क्यों आएगी?
तोते भाई, कहीं ऐसा तो नहीं कि मीनू चिड़िया अपना नाम बनाने के लिए सिर्फ फेंक रही हो।
कबूतर भाई, अगर ऐसी बात हुई तो आज शाम में हम सब मीनू चिड़िया की अच्छे से खबर लेंगे।
आज शाम को तो मीनू चिड़िया की सभी पक्षियों के सामने नाक ही कट जाएगी, क्योंकि आज शाम को मैं मीनू चिड़िया की दावत में नहीं जाने वाली हूँ। सभी पक्षी तो यही समझेंगे कि मीनू चिड़िया तो सिर्फ ऐसी फेंक रही थी और आज शाम को मीनू चिड़िया की जंगल के सभी पक्षियों के सामने नाक कट जाएगी और ये सब कुछ देखकर मुझे कितना आनंद आएगा।
फिर शाम हो जाती है। मीनू चिड़िया के घोंसले में जंगल के काफी सारे पक्षी भी आ गए होते हैं।
मीनू चिड़िया, क्या हुआ? अभी तक तुम्हारी बहन कोमल चिड़िया नहीं आई। वे सच में आने वाली है या फिर तुम सिर्फ ऐसी फेंक रही थी? नहीं बुलबुल बहन, आज मेरी बहन कोमल चिड़िया सच में मेरी दावत पर आने वाली है।
अच्छा, तो फिर वे अब तक आए क्यों नहीं? हम कब से उसका इंतजार कर रहे हैं।
अरे बाप रे बाप, अभी तक मेरी बहन कोमल चिड़िया नहीं आई। अगर आज वे नहीं आई तो सभी पक्षियों के सामने मेरी नाक कट जाएगी और सभी पक्षी तो यही समझेंगे कि मैं सभी पक्षियों के सामने सिर्फ फेंक रही थी।
मीनू चिड़िया और जंगल के पक्षी कुछ समय और इंतजार करते हैं, लेकिन कोमल चिड़िया तो अभी तक नहीं आई थी।
मीनू चिड़िया, हम सब जानते हैं कि कोमल चिड़िया कितनी अमीर है। वे आखिर तुम जैसी गरीब चिड़िया के पास क्यों आएगी? तुम बस करो, हमें पता है कि तुम अपना नाम बनाने के लिए फेंक रही थी। कोमल चिड़िया कोई तुम्हारी दावत में आने वाली नहीं है।
वहीं दूसरी तरफ कोमल चिड़िया काफी ज्यादा खुश हो रही होती है।
अब तक तो जंगल के सभी पक्षी मीनू चिड़िया को कितना बुरा भला कह रहे होंगे। आज मुझे कितना आनंद आ रहा है कि आज मैंने मीनू चिड़िया को नीचा दिखाया।
वहीं दूसरी तरफ सभी पक्षी अपने अपने घरों को चले गए होते हैं और आज मीनू चिड़िया की जंगल के सभी पक्षियों के सामने नाक कट गई होती है।
आज कोमल चिड़िया ने मेरे साथ बिल्कुल अच्छा नहीं करा। उस कोमल चिड़िया की वजह से आज सभी पक्षियों के सामने मेरी नाक कट गई है।
वहीं एक और तरफ कोमल चिड़िया के नौकर कालू कौवे ने आज कोमल चिड़िया को मारने का फैसला कर लिया था, क्योंकि कालू कौवा चाहता था कि वे कोमल चिड़िया को मारकर उसके सारे फसलों के खेत पर कब्जा कर ले।
आज तो मैं कोमल चिड़िया को नहीं छोड़ूंगा, उसको मैं आज मार ही डालूंगा। उसको मारकर मैं उसके सारे फसलों के खेत पर कब्जा कर लूंगा। उसके बाद मैं इस पूरे जंगल का सबसे अमीर पक्षी बन जाऊंगा।
कालू कौवा एक पनीर का टुकड़ा लेकर आता है और उस पनीर के टुकड़े में उस कालू कौवे ने जहर मिला दिया था ताकि वे कोमल चिड़िया ये पनीर का टुकड़ा खाकर मर जाए। फिर वे कालू कौवा वे पनीर का टुकड़ा लेकर कोमल चिड़िया के पास चला जाता है। ये सब कुछ पेड़ के पीछे छुपी मीनू चिड़िया भी देख लेती है।
ये कालू कौवा तो कोमल चिड़िया को जहर देकर मार देना चाहता है। मुझे कुछ भी कर कर अपनी बहन की जान बचानी होगी।
फिर मीनू चिड़िया भी कालू कौवे के पीछे पीछे कोमल चिड़िया के पास चली जाती है।
मालकिन जी, ये देखिए, आज मैं आपके लिए एक पनीर का टुकड़ा लाया हूँ। ये पनीर का टुकड़ा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है, आप इसको खाकर देखिए।
अच्छा कालू कौवे, ऐसी बात है तो फिर मैं इस पनीर के टुकड़े को अभी खाकर देखती हूँ।
फिर कोमल चिड़िया जैसे ही उस पनीर के टुकड़े को खाने ही वाली होती है कि वहाँ पर मीनू चिड़िया आ जाती है।
रुक जाओ कोमल चिड़िया, ये पनीर का टुकड़ा मत खाओ। इस पनीर के टुकड़े में कालू कौवे ने जहर मिलाया हुआ है, वे तुम्हें मार देना चाहता है।
मीनू चिड़िया, ये तुम क्या कह रही हो? मैं इस पनीर के टुकड़े में आखिर जहर क्यों मिलाऊंगा?
अच्छा, अगर तुमने इस पनीर के अंदर जहर नहीं मिलाया है तो पहले तुम इस पनीर को खाकर दिखाओ।
मैं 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 कैसे खा सकता हूँ इस पनीर को? मैं नहीं खाऊंगा इस पनीर को।
कालू कौवे की बात सुनकर कोमल चिड़िया समझ जाती है कि वे कालू कौवा कोमल चिड़िया को जहर देकर मार देना चाहता है।
तुम चले जाओ यहाँ से कालू कौवे, तुम्हारी अब से यहाँ पर कोई भी जरूरत नहीं है। चलो निकल जाओ यहाँ से।
फिर वे कालू कौवा उदास होकर वहाँ से चला जाता है।
मीनू चिड़िया, तुम मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ कितना गलत किया। हर समय बस मैंने तुम्हें नीचा दिखाने की कोशिश की। देखो आज मेरी तुमने जान बचा ली है। अगर आज तुम यहाँ ना आती तो शायद आज मेरी जान ना बचती। आज तुम्हारी वजह से मेरी जान बच गई है। मीनू चिड़िया, आज से तुम मेरे पास मेरे इस घर में रहोगी। आज से हम दोनों बहनें मिलकर एक साथ रहेंगी।
इस तरह कोमल चिड़िया को अपने किए की सज़ा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, हमें कभी भी किसी को अपने से कमतर नहीं समझना चाहिए, क्योंकि सब इंसान एक बराबर होते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा।